हेलो गाइस, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GK Zone में। दोस्तों, झारखंड का ये एक अगला सेट आ गया है दसवां नंबर का। इसमें हम चालीस प्रश्नों को कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, हो समाज की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या है? तो हो हो समाज की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार है कृषि। हो जनजाति का मुख्य पेशा खेती है और कुछ हो जो है मजदूरी भी करते हैं। नेक्स्ट है, बिरजिया सामुदायिक पंचायत का प्रमुख कौन होता है? तो बिरजिया बिरजिया जनजाति में सामुदायिक पंचायत के प्रमुख को हम बैगा कहते हैं। इसे आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, जिया का बैग बहुत ही सुंदर है, या फिर रजिया का बैग, दोनों ही कर सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट है, झारखंड के सर्वोच्च शिखर पारसनाथ के समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तेरह सौ पैंसठ मीटर। तेरह सौ पैंसठ मीटर, और अगर इसको फीट में बोला जाए तो four four three one feet इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, झारखंड की कौन सी नदी दक्षिण पूर्व की ओर प्रवाहित होती है? तो झारखंड की स्वर्णरेखा नदी जो है, स्वर्णरेखा नदी स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है और स्वर्णरेखा नदी जो है दक्षिण पूर्व की ओर प्रवाहित होती है। ये नदी कहाँ से निकलती है? रांची के पिस्का नगड़ी गांव के ऊंचे भूभाग से निकलती है। नेक्स्ट है, अजय नदी कहाँ से निकलती है? अजय नदी जो है, अजय नदी का उद्गम है मुंगेर बिहार, और ये जो है झारखंड में इसका प्रवेश है, लेकिन ये निकलती है कहाँ से? बिहार मुंगेर से। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Munger. Hundru जल विद्युत गृह किस योजना के अंतर्गत आती है? हुंडरू जल विद्युत गृह किस योजना के अंतर्गत आती है? तो हुंडरू जल गृह जो है रांची शहर जो ये छत्तीस किलोमीटर दूर है, अनगढ़ा ब्लॉक के अंतर्गत आता है और ये स्वर्णरेखा नदी पर है। तो इसका आंसर हो जाएगा स्वर्णरेखा नदी। उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में खड़िया समाज द्वारा गठित अखिल भारतीय महासभा को किस नाम से जाना जाता है? ये काफी इजी है, ढोकलो। करमाली जनजातीय पंचायत का प्रधान कौन होता है? तो इसका आंसर जो है ट्रिक से मैं बताती हूँ, माली से मालिक याद रखिए, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, करमाली जनजातीय पंचायत का प्रधान जो है मालिक कहलाता है और यह पद जो है वंशानुगत होता है। नाइन्थ नंबर सवाल है, निम्न में से कौन झारखंड की आदिम जनजाति नहीं है? तो झारखंड में कुल जो है आठ आदिम जनजाति है, जिसमें से असुर, बिरहोर और कोरवा ये तीनों जो है झारखंड के आठ जनजातियों में कौन कौन सी होगी, इसे याद करने के लिए सबसे पहले आप ग्रुप में से डिवाइड करके याद कीजिए। जैसे पहले पहरिया, माल पहरिया, सौरिया पहरिया, इसे तीन को एक साथ याद करिए। उसके बाद जो है ब से जो है बिरहोर और बिरजिया, इसे दूसरे ग्रुप में, एक सेकेंड। तो गाइस मम्मी आ गई थी, चलिए देखते हैं। निम्न में से कौन झारखंड की आदिम जनजाति नहीं है? तो इसका आंसर तो मैंने बता दिया, महली है। और आदिम जनजातियाँ आठ है, उसे याद करने का ग्रुप में मैं बता रही थी आपको किस तरीके से याद करना है, तो इजीली याद हो जाएगा। इसमें जो है ग्रुप में डिवाइड करके आप याद कीजिए, जैसे कि पहाड़िया से तीन आपको क्लियर हो जाएगा, कौन सा? पहाड़िया, माल पहाड़िया और सौरिया पहाड़िया, ठीक है। तीसरा हो गया, मतलब तीन हो गया। उसके बाद ब से आपको दो याद रखना है, बिरहोर और बिरजिया। बिरहोर बिरोजिया कितना हो गया टोटल? पाँच हो गया। अब जो लास्ट में बना था कोरबा, कोरबा को याद रखिए और सबर जनजाति को भी याद रखिए, ये सभी जो है और असुर सबसे प्राचीन जनजाति आपको पता होगा असुर है। इसे एक और ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं जिन लो, लोहा गलाने का काम करते थे पहले, असुर, बिरहोर और बिरजिया। तो तीन तीन छः और दो आठ हो गया। आगे बढ़ते हैं। चांद भैरव तथा फूलों एवं झानों का संबंध झारखंड के किस जनजातीय विद्रोह से है? काफी इजी है, ये संथाल जनजाति सॉरी संथाल विद्रोह से संबंधित है। और ये कब हुआ था? अठारह सौ पचपन छप्पन ईस्वी में। ग्यारह नंबर सवाल है, गंगा नारायण के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो पहला कथन, ओहो, पहला कथन क्या है? इसका संबंध, इसका जन्म जो है सिंहभूम क्षेत्र में हुआ था, ये बिल्कुल सही है। इनके नेतृत्व में अठारह सौ बाईस तेईस में सिंहभूम में विद्रोह हुआ था। इनका संबंध भूमिज विद्रोह से था, इनका संबंध कोल विद्रोह से था, ये बिल्कुल गलत है। कोल विद्रोह से नहीं था, बल्कि इनका संबंध भूमिज विद्रोह से था और इसे भूमिज विद्रोह को गंगा नारायण का हंगामा की संज्ञा भी दी जाती है। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का गठन कब हुआ था? कैथोलिक सभा का गठन हुआ था अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में, अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में हुआ था। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बोनीफेस लकड़ा। बोनीफेस लकड़ा इसके प्रथम सचिव थे और अध्यक्ष थे। और इसके प्रथम सचिव कौन थे? सचिव कौन थे? सचिव थे इग्नेस बेक। नेक्स्ट है तेरहवां नंबर सवाल, ऑल झारखंड स्टूडेंट यूनियन का गठन कब हुआ था? ऑल झारखंड स्टूडेंट यूनियन का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? आजसू। आजसू जो पार्टी है वो, उसका गठन जो है क्या हुआ? चाय आ रहा है। तो guys all Jharkhand student union का गठन हुआ था सन 1986 में। और तो इसका जो डेट है वो आपसे जरूर पूछा जाता है, तो इसका डेट भी याद रखिए, बाईस जून, बाईस जून 1986 में, यानी उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में इसका गठन हुआ था। नेक्स्ट है, और ये भी पूछा जाता है कि कहाँ पे हुआ था, तो ये जमशेदपुर में हुआ था। निम्न में से कौन एक अहिंसक आंदोलन था? अहिंसक आंदोलन कौन सा था? खरवार, भूमिज, उलगुलान या हूल? हूल जो हूल आंदोलन किसे कहते हैं? संथाल विद्रोह को कहते हैं। तो ये संथाल विद्रोह हिंसात्मक था। उलगुलान विद्रोह किसे कहते हैं? बिरसा मुंडा के आंदोलन को कहते हैं। खरवार आंदोलन, खरवार आंदोलन जो है उन्नीस सौ चौहत्तर सॉरी अठारह सौ चौहत्तर में हुआ था और भागीरथ मांझी के नेतृत्व में हुआ था। और ये आंदोलन जो है एक अहिंसात्मक आंदोलन था, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। जबकि आपको पता होगा भूमिज विद्रोह को तो गंगा नारायण का हंगामा कहते ही हैं।
उलगुलान विद्रोह बिरसा मुंडा का था। नेक्स्ट है, शब्द व्युत्पत्ति की दृष्टि से सदान शब्द किस भाषा से संबंधित है? तो सदान शब्द जो है नागपुरी भाषा से संबंधित है। नेक्स्ट है, इनमें से निम्न में से कौन झारखंड के जनजातियों का प्रमुख पर्व है? पर्व नहीं है, ऑप्शंस कट गया है। तो देखिए, जनजातियों का सबसे बड़ा त्योहार कौन है? सरहुल है। कर्मा और सोहराई भी जनजातियों का प्रमुख त्योहार है, जबकि छठ पूजा जो है ये जनजातियों का नहीं, जनजातियों का सबसे बड़ा त्योहार ये नहीं है छठ पूजा। खड़िया जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित विवाह कौन सा है? खड़िया जनजाति में सबसे प्रचलित विवाह है ओलोल दाय। ओलोई दाय, कहीं ओलोल दाय लिखा रहता है और ओलोल दाय है, और ये जो है असल विवाह भी इसे कहते हैं। सर्वाधिक प्रचलित है ओलोल दाय और इसे असल विवाह भी कहते हैं। झारखंड में राज्यसभा और लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है? तो राज्यसभा की सीट कितनी है? छः और लोकसभा की चौदह। तो ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। उन्नीसवां नंबर सवाल है, झारखंड में मुद्रास्फीति की राशि राष्ट्रीय औसत की तुलना में क्या है? तो ऑप्शन से बहुत अधिक है, लगभग समान है, कम है, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लगभग समान है। किस वैष्णव संत ने सोलहवीं सदी के प्रारंभ में पंचपरगना क्षेत्र में कुछ दिनों तक रुक कर जनजातियों के बीच अपने मत का प्रचार किया? तो ये हो जाएगा चैतन्य महाप्रभु। इक्कीसवां नंबर सवाल है, मंडा पर्व का संबंध किस देवता से है? तो ये काफी ज्यादा इजी है। मंडा पर्व जो है महादेव की सबसे जो है कठिन तपस्या मानी जाती है और यह पर्व जो है वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया को यानी अक्षय तृतीया को मनाया जाता है। इसमें शिव जी की पूजा की जाती है और इसमें जो है भक्तजन जो है अंगारों पर चलते हैं। माजवान क्या है? माजवान क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा संथालों के दोपहर के भोजन को हम माजवान कहते हैं। माजवान संथालों के दोपहर के भोजन। झारखंड राज्य में स्थित किस किले को राज्य सरकार द्वारा पुलिस प्रशिक्षण केंद्र के रूप में परिणत कर दिया गया है? तो ये हो जाएगा पदमा का किला, जो कि हजारीबाग में है। झारखंड राज्य के हजारीबाग जिला में स्थित पदमा किले को राज्य सरकार द्वारा पुलिस प्रशिक्षण केंद्र के रूप में परिणत कर दिया गया है। किस नृत्य का मांदर के पलटी करते ही हो हाई हो हाइल रे कहकर पद संभालना बदल जाता है? सॉरी, पद संचालन बदल जाता है। यानी कि जब मांदर के पलटी मारते ही जब वो हो हाई रे कहते हैं तब इसका संचालन बदल जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा धूड़िया नृत्य। धूड़िया नृत्य। नेक्स्ट है, कौन सा वाद्य यंत्र सारंगी के समान है? तो सारंगी के समान कौन सा है? बनम। बनम जो है सारंगी के समान होता है और इसकी आकृति लंबे मुदगर के समान दिखाई देती है।
किसने नाग, नागपुरी भाषा को भोजपुरी की उपबोली के अंतर्गत रखा है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? जॉर्ज ग्रियर्सन। जॉर्ज ग्रियर्सन हो जाएगा। आदिवासी पत्रिका का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ सैंतालीस। निम्न में से कौन से, कौन सी प्यारे केरकेट्टा की पुस्तक नहीं है? प्यारे केरकेट्टा की पुस्तक नहीं है तो ऑप्शन है जामा बहार, मोरोंग लदरो समधी, ओकोमा बुनिंगा। तो काफ़ी ज़्यादा ये जो ऑप्शंस हैं वो काफ़ी करीब है, इसे याद करना थोड़ा मुश्किल है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ओकोमा बुगिंगना। नेक्स्ट है, आदिवासी अस्तित्व और झारखंडी अस्मिता के सवाल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ये पुस्तक के लेखक जो है रामदयाल मुंडा है। आदिवासी अस्तित्व और झारखंड अस्मिता के सवाल। नेक्स्ट है, सोनुआ जलप्रपात किस जिले में है? सोनुआ जलप्रपात जो है झारखंड की राजधानी रांची में है। निम्न में से किस योजना के तहत स्पोकन इंग्लिश स्कूल लीडरशिप और कंप्यूटर शिक्षा आदि के प्रशिक्षण चलाया जा रहा है? आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, ज्ञानोदय योजना। नेक्स्ट है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है? इसका आंसर जो है रांची हो जाएगा। झारखंड राज्य के रांची जिले में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय अवस्थित है। बोरोलियम का मुख्य उत्पादक जिला है, एक मिनट बस दो गो। बोरोलियम का मुख्य उत्पादक जिला कौन सा है? इसका आंसर होगा कोडरमा और गिरिडीह जिला। कोडरमा, गिरिडीह। निम्न में से कहाँ साई सेंटर की स्थापना की गई है? तो साई का फुल फॉर्म क्या है? Special area games. Special area games का सेंटर कहाँ पे बनाया गया है? आंसर हो जाएगा रांची में। झारखंड राज्य के रांची जिले में साई सेंटर की स्थापना की गई है। पारधा का संबंध किस खेल से है? पारधा का संबंध जो है जिम्नास्टिक से। ये स्पोर्ट्स के क्वेश्चन जरूर याद रखिएगा, स्पोर्ट्स के क्वेश्चन आजकल बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। जयपाल सिंह मुंडा की मृत्यु कब हुई थी? जयपाल सिंह मुंडा की मृत्यु जो है 20 मार्च 1970 ईस्वी को हुई थी। 20 मार्च 1970 ईस्वी को। इनका जन्म जो है, इनका जन्म थी भी याद रखिए, इनका जन्म हुआ था 3 जनवरी 1903 को, मतलब तीन एक तीन जीरो तीन, तीन एक जीरो तीन। इनका जन्म हुआ था कहाँ पे? जयपाल सिंह मुंडा का जन्म 3 जनवरी 1903 ईस्वी को हुआ था। झारखंड के खूंटी जिले के टकरा गांव में हुआ था और इनकी मृत्यु जो है 20 मार्च 1970 को दिल्ली में हो गई थी। नेक्स्ट है सैंतीसवां नंबर सवाल है, कौन सी योजना राज्य सरकार द्वारा चलाया जा रहा है? तो राज्य सरकार द्वारा चलाई जाने वाली योजना कौन सी है? गोकुल ग्राम विकास योजना।
राष्ट्रीय किक बॉक्सिंग प्रतियोगिता में झारखंड के किस खिलाड़ी को स्वर्ण पदक मिला है? स्वर्ण पदक मिला है। आंसर हो जाएगा विपुल मिश्रा। अन्नपूर्णा योजना के तहत प्रति व्यक्ति कितने राशन का प्रावधान है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दस किलो। नेक्स्ट है और आज का आखिरी प्रश्न है, बिरसा जैविक उद्यान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और ये है कहाँ पे? ओरमांझी में है। तो दोस्तों वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। पसंद आया तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye bye.